Students welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A Bsc 3rd semester की बुक P.D.E के जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है formation of partial differential equation के exercise 1.1 का lecture 1 देखेंगे। देखो फर्स्ट एक्सरसाइज में हमने क्या किया था कि आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स को हमें एलिमिनेट करना था, और इस एक्सरसाइज के अंदर हमें क्या करना है कि बनानी तो हमें पीडी ही है, मतलब partial differential equation ही बनानी है, लेकिन अब की बार क्या एलिमिनेट करना है, हमें फंक्शन को एलिमिनेट करना है। जैसे एफ ऑफ के अंदर आपका जो भी लिख रखा हो वो उस चीज़ का फंक्शन हो गया, तो हमें उस चीज़ को क्या करना है, एलिमिनेट कर देना है। ठीक है, अब इन्होंने बोला है, देखो क्वेश्चन नंबर हम फर्स्ट देखते हैं क्या है, find a partial differential equation. एक partial differential equation को बनाओ, बताओ बाय एलिमिनेटिंग द फंक्शन। क्या एलिमिनेट करके, फंक्शन को एलिमिनेट करके फ्रॉम द रिलेशन, इस रिलेशन में से जो फंक्शन है ना, मतलब ये टर्म आपको दिखनी नहीं चाहिए, जो आपका आंसर आएगा उसमें ये टर्म नहीं होनी चाहिए। मतलब आप एक पीडी को की फॉर्मेशन करो, पीडी को बनाओ बाय एलिमिनेट करके किसको, फंक्शन को। ओके, तो करते तो हम जो फर्स्ट एक्सरसाइज में थे वही करेंगे, इसके अंदर भी क्या करते थे, डिफ्रेंशिएशन करते थे। सिमिलर इसमें भी हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे। डिफ्रेंशिएट करके हम अगर मल्टीप्लाई करने से कुछ होता हो तो मल्टीप्लाई कर देंगे, डिवाइड करने से होता होगा तो डिवाइड कर देंगे, उसके अकॉर्डिंग हम अपने क्वेश्चन को आगे मूव करवाएंगे। देखो क्या अभी हमें क्या दे रखा है, z is equal to this, हमने ये इक्वेशन लिख ली। सबसे पहले तो हमें हर क्वेश्चन में क्या ही करना होता है, इस वाली टर्म का x के रिस्पेक्ट में partial derivative एंड y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव। तो पहले हम किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, x के रिस्पेक्ट में। तो लिख दो डिफ्रेंशिएटिंग फर्स्ट पार्शियली। ये पार्शियली वर्ड लिखना बहुत ज़रूरी है, वरना अगर आप नॉर्मल लिखोगे तो उसका मतलब हो जाएगा डी बाई डी एक्स, और वो तो हमारी बुक ही नहीं है, हमारी बुक तो है ही क्या, पी डी मतलब पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। ठीक है, तो हमने डिफ्रेंशिएट करनी है फर्स्ट इक्वेशन को partially with respect to x. जब एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे तो क्या आएगा, curl z upon curl x, y वाले का जीरो, इसका टू, इसका डेरिवेटिव देखो क्या होगा, पहले तो f dash one plus x plus log y आपका ये हो जाएगा, one by x plus log y हो जाएगा इसका डेरिवेटिव। देन जो फंक्शन के अंदर है उसका डेरिवेटिव करेंगे। वन बाई एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus one upon x square. देखो वन बाई एक्स का कर्ल अपॉन कर्ल एक्स कैसे होगा, पावर मान मतलब ये होगा curl upon curl x, x की पावर माइनस वन। अब इसका डेरिवेटिव करोगे तो माइनस वन आगे एक्स की पावर माइनस टू, पावर में से कम तो minus one upon x square आ गया। तो क्या हो गया, इसका derivative minus one upon x square plus log y का डेरिवेटिव क्या हो गया, जीरो, तो ये आ गया आपका। ओके, फिर हमने क्या किया जी, minus of one by x square था ना इधर डिवाइड में, उधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो minus of x square curl z upon curl x is equal to two f dash one by x plus log y. Okay, एक इक्वेशन हमारी ये आ गई। अब हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट इक्वेशन दे रखी है उसका किसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर देंगे, वाई के रिस्पेक्ट में। तब हमारा क्या हो जाएगा, curl z upon curl y is equal to two y.
वही फंक्शन का two of f dash one plus one by x plus log y into में जो फंक्शन के अंदर वाली टर्म है उसका क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स का तो ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन लॉग वाई का क्या हो जाएगा derivative, partial derivative one by y. Okay, similar जैसे उसमें किया था हमने। अब देखो क्या करेंगे हम, ये y है ना बाई में, तो हमने क्या किया पूरी इक्वेशन को y से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ क्या आ गया y curl z upon curl y is equal to two y square plus इसकी y के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वो y से y इधर y आएगा वो कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आएगा two f dash one by x plus log y. Okay, उसके बाद इसको उधर लेके चले गए तो ये माइनस में हो गया, हमारी ये इक्वेशन आ गई। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी ये इक्वेशन आई है, ये इक्वेशन आई है, उसको हम डिवाइड कर देंगे। हम इसको डिवाइड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें एलिमिनेट क्या करना है, फंक्शन। अगर हम इन दोनों को डिवाइड कर दे तो ये कैंसिल हो जाएंगे, इस क्वेश्चन में फंक्शन ही नहीं बचेगा, तो वही तो हमें चाहिए कि फंक्शन ना बचे, तो इस वजह से हमने क्या किया, इनको डिवाइड कर दिया। देन हम जब डिवाइड कर रहे हैं तो हमारा क्या आएगा, minus of x square curl z upon curl x upon y curl z upon curl y minus of two y square is equal to this divide by this, इससे कैंसिल हो गया, तो क्या आएगा minus of x square curl z upon curl x upon y curl z upon curl y minus of two y square is equal to one, यानी कि हमारा आएगा ये। उसके बाद हमें पता है, हमने फर्स्ट ही लेक्चर में, इस चैप्टर के फर्स्ट लेक्चर में पढ़ लिया था कि जो curl z upon curl x है वो तो पी होता है and curl z upon curl y वो क्या होता है हमारा क्यू होता है। तो हमने इसकी जगह तो पी लिख दिया, इसकी जगह क्यू लिख दिया is equal to one. Then cross multiply करेंगे तो ये उधर चला जाएगा, minus of x square p is equal to y cube minus of two y square. Two y square को इधर लेके आ गए, उसको उधर लेके चले गए, y cube plus x square p, जो कि हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट है। ये रिक्वायर्ड रिजल्ट है क्योंकि इसके अंदर कोई भी हमारा फंक्शन नहीं आ रहा है और हमें ऐसी ही पी डी इक्वेशन बनानी थी जिसके अंदर कोई भी फंक्शन ना हो, मतलब फंक्शन को क्या करना था, इसमें एलिमिनेट करना था और वो हमने कर दिया। क्वेश्चन किस हमारा ये था, हमने इसको एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव किया, वाई के रिस्पेक्ट में किया, देन उनको डिवाइड कर दिया एंड हमारा आंसर आ गया। अब है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि थोड़ा सा अलग टाइप का है और ये पूरी एक्सरसाइज में एक ही है, देखो क्या है और इम्पोर्टेंट भी है। Form a partial differential equation, एक partial differential equation को बनाओ बाय एलिमिनेटिंग द फंक्शन, वही फंक्शन को एलिमिनेट करना है, एफ ये एंड ये। अब देखो ये आपका जो बुक होगी ना उसमें स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन से पहले भी एक बेसिक दे रखा है, वो बेसिक भी मैं इसको इस क्वेश्चन में ही आपका बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर दूंगी। तो आपका ये क्वेश्चन आपको अच्छे से आना चाहिए, बिल्कुल ध्यान से देखना। क्या दे रखा है, एफ ऑफ दिस, ठीक है, एक तो हमारी ये टर्म है, एक हमारी ये टर्म है। तो हम क्या कर लेंगे, जो ये टर्म है उसको तो यू ले लेंगे एंड ये टर्म को वी ले लेंगे। तो हमारा क्या हो जाएगा, f of u comma v equal to zero, जिस जहाँ पे हमारा where u is equal to x plus y plus z and v is equal to x square plus y square minus of z square. अब देखो क्या है इसके अंदर कि जो हमारा f है वो तो किसका फंक्शन है, you we का, है ना। F के अंदर क्या है, you and we, और u और v हमारे किस चीज़ के फंक्शन, एक्स वाई जेड के, मतलब इसके अंदर एक्स वाई है, है ना। तो हम क्या करेंगे, हमें अब क्या करना होता है क्वेश्चन के अंदर कि जो हमें इक्वेशन दे रखी होंगी ना उसको हम क्या करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करेंगे एंड वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करेंगे। अभी तक हमने सिर्फ इसको you we माना, जहाँ पे यू ये है एंड we ये है। उसके बाद अभी हमें क्वेश्चन तो वही करना है कि फंक्शन को एलिमिनेट करना, और हम किस तरीके से करते थे कि जो इक्वेशन हमारी दे रखी है ना उसको एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करो, एक बार वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करो। तो अब ध्यान से देखो, हमारा जो वाई एफ है, जो फंक्शन है वो किस चीज़ का है, you and we का, है ना, क्योंकि एफ के अंदर you we है, और you we किसके इक्वल है, यू, यू और वी के अंदर क्या है, एक्स वाई जेड है, मतलब यू और वी के अंदर क्या है, एक्स वाई जेड। अभी हमें क्या करना है, जो एफ का है ना एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है। अगर हमें एफ का एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर, एक्स वाई जेड के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो पहले मान लो हमें इसका एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है तो क्या होगा, curl f upon curl u, और एक बार क्या होगा, curl f upon curl v. तो जब हमने curl f upon curl u किया तो यू के अंदर क्या है, एक्स वाई जेड भी तो है, तो हमारा कैसे होगा, देखो curl f upon curl u हमारा इसके रिस्पेक्ट में हो गया। Then you किस किस का फंक्शन है, एक्स वाई जेड का। जब ये हमने किसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो क्या होगा, curl u upon curl x, है ना। अगर हम किसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो वाई वाला तो आएगा नहीं। Then क्या आ गया, क्या आएगा हमारा, curl u upon curl z, and z भी हमारा आगे किसका फंक्शन होता है, एक्स और वाई का। देखो क्या है इसके अंदर, जो एक्स और वाई है वो हमारे कैसे वेरिएबल होते थे, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। लेकिन जो जेड होता था वो हमारा कैसा वेरिएबल होता था, डिपेंडेंट वेरिएबल होता था। मतलब जेड भी फर्दर किसका ही आ, मतलब क्या ही है, जेड के अंदर भी एक्स वाई ही है। तो जब हमने एफ का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करने की सोची ना, तो क्या आएगा, curl f upon curl u, then curl u upon curl x, और वाई के रिस्पेक्ट में तो जीरो, then आएगा curl u upon curl z, और जेड भी किसका फंक्शन है, एक्स का, into curl z upon curl x. फिर why you के रिस्पेक्ट में हो गया, अब वी के रिस्पेक्ट में curl f upon curl v, then curl v upon curl x plus Curl v upon curl y का तो ज़ीरो हो जाएगा, तो वो लिखेंगे नहीं हम, plus curl v upon curl z, और जेड भी किसका फर्दर फंक्शन एक्स का, तो curl z upon curl x. वैसे ये आप, आपकी जो कैलकुलस की बुक होगी उसमें पढ़ रखा होगा आपने। देखो क्या, फिर ये हमने ऐसे कर दिया, क्या था कि जो f है वो u v का फंक्शन है, u v x y z का, और z भी जिसके अंदर वो है एक्स वाई है जिसके अंदर। ओके, तो जब हम इन्होंने बोला कि इसका x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो, तो हमने क्या किया, curl f upon curl u, then curl u upon curl x plus इसके रिस्पेक्ट में zero, curl u upon curl z, और z भी किसका फंक्शन है एक्स वाई का, तो क्या आ गया curl z upon curl x plus. अब हमें किसके रिस्पेक्ट we भी तो है इसके अंदर, तो हम क्या लिखेंगे plus curl f upon curl v, curl v upon curl x plus curl v upon curl z into curl z upon curl x is equal to zero. तो ये हमारी इक्वेशन बन गई। ओके, ये एक इकलौता क्वेश्चन है आपका जो इस टाइप का है और इम्पोर्टेंट भी है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये जो टर्म्स हैं हमारी इनकी वैल्यूज़ निकाल लेंगे। क्या है, curl u upon curl x चाहिए, तो हमें इस जो ये इक्वेशन है उसका एक्स रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करोगे तो क्या आएगा, curl u upon curl x is equal to one. Okay, देखो अब जब इसका u और v में जब आप x y और z के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करोगे ना, तो तीनों को ही आपको इस तरीके से लेना है कि तीनों ही हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं। ओके, इसमें ये नहीं करना curl z upon curl x. Okay, ये आपको ये थोड़ा ध्यान रखने का पॉइंट है कि इसमें आपको ऐसे नहीं करना है फिर curl z upon curl x कहीं लिख दो, डायरेक्ट जो आपकी वैल्यूज आएंगी वो आपको पुट कर देनी है। ओके, you का जब आप एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे तो क्या आएगा, curl u upon curl x का वन, फिर हमें क्या चाहिए, curl u upon curl z, curl u upon curl z करोगे तो इधर क्या आएगा वन, ये आ गया। Then curl v upon curl x करोगे इसका एक्स के रिस्पेक्ट में क्या आएगा two of x, curl v upon curl z करोगे तो इसका क्या आएगा माइनस ऑफ टू जेड। अब क्या करेंगे, ये सारी इक्वेशन की जो वैल्यूज़ हैं इसके अंदर पुट कर देंगे, क्या आएगा curl f upon curl u into one plus one, curl z upon curl x plus curl f upon curl v into two x plus minus of two z curl z upon curl x is equal to zero, मतलब आपका आएगा ये। ओके, अभी मैंने आपको बताया था कि curl z upon curl x तो हमारा क्या होता है, पी होता है, एंड कर्ल जेड, हाँ ये भी यहाँ भी पी ही होगा, तो आप क्या लिख दोगे curl f upon curl u into one plus p plus curl f upon curl v into two x minus two z p is equals to zero. Curl f upon curl u one plus p, अब देखो इस पूरे में से टू कॉमन आ रहा है ना, तो बाहर टू कॉमन ले लो, curl f upon curl v into x minus z p is equal to zero, curl f upon curl u into one plus p is equal to उधर लेके चले जाओ minus of two curl f upon curl v into x minus z p. अब ये तो था हमारा वो चीज़ कि हमने जब इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया था। अब हम एक क्या भी करते हैं, इसको वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव भी करते हैं, तो अब हमारा क्या होगा, एफ फंक्शन है you we का, And u भी फ़ंक्शन है फर्दर एक्स वाई जेड का। तो जब हम करेंगे अब क्या होगा, देखो curl F upon curl u into curl u upon curl y, क्योंकि एक्स रिस्पेक्ट वाला तो ज़ीरो हो जाएगा ना, and curl u upon curl z into curl z upon curl y plus, जैसे ये क्या था बिल्कुल सिमिलर है, एक्स की जगह वाई आ जाएगा। ओके, ये फिर इसका why we के रिस्पेक्ट में करोगे तो क्या आएगा, curl F upon curl v into curl v upon curl y plus curl v upon curl z into curl z upon curl y, तो आपका ये बन जाएगा। ओके, फिर जैसे हमने उसमें किया था सिमिलर इसमें करेंगे, curl u upon curl y की वैल्यू निकालेंगे कहाँ से, इधर से, curl u upon curl y क्या आ जाएगा वन, तो हमने यहाँ वन पुट कर दिया। Similar curl u upon curl z one आ जाएगा, ये वैल्यूज आएँगी और हमने कर दी पुट। साथ में ही हमने क्या भी कर लिया, जो curl z upon curl y उसको हम क्या लिखते हैं, क्यू लिखते हैं, इधर भी क्यू लिखेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, curl F upon curl u into one plus one into q plus curl F upon curl v into इसकी जगह टू वाई, क्योंकि इसको सॉल्व करके टू वाई आएगा, माइनस ऑफ टू जेड, इसकी जगह q is equal to zero. Curl F upon curl u into one plus q plus two common आ गया, बाहर ले लिया, curl F upon curl v into y minus z q is equals to zero. Curl F upon curl u into one plus q plus में है उधर जाके माइनस में हो जाएगा, minus of two curl F upon curl v into y minus z q. Okay, तो हमारे पास एक इक्वेशन तो ये आई जब हमने एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया पार्शियल, एक इक्वेशन ये आई जब हमने वाई के रिस्पेक्ट में किया। अब हम क्या कर देंगे, इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करते ही ये वाली टर्म पूरी इससे कैंसिल हो जाएगी और हमारे this this bye में दिस आ जाएगा। देखो क्या आएगा, curl F upon curl u into one plus p divide में ये, then इसके डिवाइड में ये, ये सारी टर्म्स हो गई हमारी, ये वाली टर्म इससे कैंसिल हो गई एंड ये वाली टर्म इससे कैंसिल हो गई। अब डिवाइड करने से क्या फ़ायदा हुआ हमें कि हमारे जो फंक्शन वाली टर्म्स थी ना वो सारी डिवाइड हो गई और हमें क्या एलिमिनेट करना था, फंक्शन ही तो एलिमिनेट करना था, फंक्शन तो हमारा एलिमिनेट हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी, one plus p into y minus z q is equal to one plus q into x minus z q multiply कर दी, y minus of z q one की मल्टीप्लाई प्लस पी की मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, p y minus of p q z is equal to इसकी मल्टीप्लाई करो x minus z p plus q x minus of q z p. Okay, then हमने x को इधर रख लिया एंड y को भी उधर लेके चले गए, क्या आ गया माइनस ऑफ वाई, ये वाली टर्म हमने इधर लिख दी एंड इन टर्म्स को हम उधर लेके चले गए तो ये minus of z p plus z p बन गया, माइनस ऑफ एक्स क्यू बन गया, प्लस जेड पी क्यू बन गया, पी क्यू जेड से पी क्यू जेड कैंसिल। देखो फिर उन्होंने क्या किया, जो पी वाली टर्म्स थी ये वाली और ये वाली, इसमें से पी कॉमन ले लिया तो क्या गया वाई प्लस जेड, इसमें से और इसमें से माइनस ऑफ क्यू कॉमन ले लिया तो क्या गया x plus z is equal to x minus y and this is our required result. Okay, तो मेन बात क्या थी इसमें और तो कुछ नहीं था कि आपको ये आना चाहिए। ओके, कि ये क्या कर दिया, मेन तो आपको बस एक ही आना चाहिए, नेक्स्ट में तो क्या एक्स की जगह वाई ही लिखना है। ओके, देन आप इसका ये क्वेश्चन भी हो जाएगा सोल्व। अब हम देखते हैं इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन। देखो क्या है, obtained a partial differential equation। एक partial differential equation को obtain करो by eliminating the arbitrary function from this। अब देखो फंक्शन कितने दे रखे हैं इसमें, दो दे रखे हैं, एक तो f एक g। तो जब दो फंक्शन दे रखे हो तो नॉर्मली आपको क्या ही करना है उसके अंदर कि दो बार डेरिवेटिव करो। ओके, जैसे हमारे आर्बिट्रेरी फंक्शंस, आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स अगर ज़्यादा होते थे तो हम ज़्यादा बार डेरिवेटिव करते थे ना, सिमिलर अगर हमारे फंक्शन ज़्यादा है तो हम ज़्यादा बार डेरिवेटिव करेंगे। तो दो बार हमने डेरिवेटिव किया है। देखो z is equal to this दे रखा है तो हम इसका क्या करेंगे, x के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करेंगे। तो क्या होगा, curl z upon curl x is equal to function का डेरिवेटिव करो तो क्या आएगा, f dash x minus a y into में जो फंक्शन के अंदर है x के रिस्पेक्ट में क्या आएगा one plus g dash x plus a y into में क्या आएगा वन। फिर यहाँ क्या हो गया, curl z upon curl x, one की मल्टीप्लाई तो वन ही आएगा, क्या हो गया f dash x minus a y plus g dash x plus a y. फिर क्या बोला था मैंने आपको कि दो बार डेरिवेटिव करेंगे तो दोबारा से हमने इसका एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दिया partially with respect to x, differentiate. देखो क्या हो गया, curl square z upon curl x square is equal to double derivative हो जाएगा। ये डैश का मतलब क्या होता है, डेरिवेटिव, और डबल डेरिवेटिव तो डबल डैश लगा देंगे, f double dash x minus a y into में वन, तो वो वन इंटू वन का तो कुछ इफेक्ट नहीं होगा। देन इसका डेरिवेटिव करेंगे तो g double dash x plus a y into में वन। तो ये हमने ले ली इक्वेशन नंबर टू। ओके, अभी हमने क्या किया, जो ये, ये हमें इक्वेशन दे रखी थी गिवन इक्वेशन, उसका सिर्फ एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव किया दो बार। अब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे पार्शियल डेरिवेटिव, वो भी दो बार करेंगे। तो देखो जब हम इसका वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या आएगा, curl z upon curl y is equal to f dash x minus a y. Then इसके अंदर का देखो क्या होगा, माइनस ऑफ ए होगा। डेरिवेटिव जब एक्स माइनस ए वाई का पार्शियल डेरिवेटिव करोगे कर्ल अपॉन कर्ल वाई तो इसका तो जीरो हो जाएगा, माइनस ऑफ ए आ जाएगा। तो minus of a plus g dash x plus a y into में क्या हो जाएगा ए, तो ये ए आ गया। देन इसका दोबारा वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो तो क्या आएगा, curl square y upon curl z square is equal to f double dash x minus a y into में एक और माइनस ऑफ ए आएगा, तो minus a into minus a क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर आ गया प्लस क्या हो गया, डबल डेरिवेटिव किया तो g double dash x plus a y into में एक और ए आएगा तो ए इंटू ए क्या हो गया? ए स्क्वायर हो गया। देन हमने क्या किया, ये वन ए स्क्वायर कॉमन लेके उसको उधर ले ले जाके क्या कर दिया, बाई में कर दिया। क्या किया है, ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, क्या आ गया f double dash x minus of a y plus g double dash x plus a y. ऐसे आपने क्या किया, दोनों में से ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, देन उसको उधर लेके चले गए क्योंकि ये मल्टीप्लाई में तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा। One by a square curl square z upon curl y square is equal to this. अब जो हमारी सेकंड इक्वेशन आई है, थर्ड इक्वेशन आई है, हमने क्या कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया तो क्या हो जाएगा, curl square z upon curl x square divide में one by a square curl square z upon curl y square is equal to f double dash x minus a y plus g double dash x plus a y divide में दिस। ये टर्म इससे कैंसिल हो गई तो क्या आ गया, curl square z upon curl x square upon one by a square curl square z upon curl y square is equal to one, है ना। अब क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो curl square z upon curl x square into में उधर वन इंटू दिस हो जाएगा, तो क्या आ गया one by a square curl square z upon curl y square and this is our required result. तो ये थे क्वेश्चंस आपके। Thank you guys for watching my video, please do like share and subscribe to my channel. Thank you so much. जो ये एक्सरसाइज है वो नेक्स्ट लेक्चर में हो जाएगी आपकी कंप्लीट।